नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। bihar के पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav और bihar विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar के ऊपर जोरदार हमला किया है। बता दें आपको कि 20 तारीख से Tejashwi Yadav की यात्रा की शुरुआत हो रही है, जन विश्वास यात्रा, और उससे पहले मुख्यमंत्री Nitish Kumar के ऊपर यह पहला प्रहार जो है ट्वीट के माध्यम से Tejashwi Yadav ने किया है। पहले तो विधानसभा में ही उन्होंने Nitish Kumar के ऊपर जोरदार हमला किया है, लेकिन 2020 में जो उन्होंने वादा किया था कि अगर हम सरकार में आते हैं तो युवाओं को 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे, जिसको लेकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा था कि कहां से पैसा लाएगा और ये युवाओं को गुमराह कर रहा है। इस तरह की बातें Nitish Kumar ने कही थी, लेकिन अब जो है वो Tejashwi Yadav ने ट्वीट करके Nitish Kumar पर जोरदार हमला किया है। Tejashwi Yadav ने ट्वीट में लिखा है, 2020 चुनाव में 10 लाख सरकारी नौकरियां देने के मेरे संकल्प पर आदरणीय मुख्यमंत्री कहते थे कि 10 लाख नौकरी देना एकदम असंभव है, यह गुमराह करने वाली बात है, कहां से देगा, कुछ पता है? पैसा क्या आसमान से आएगा, पैसा क्या जेल से आएगा, इससे कुछ सेंस है? Nitish Kumar ने जो बातें कही है उनको उन्होंने दोहराया है। पैसा क्या ऊपर से आएगा, राज्य में तो पैसा नहीं है। यह बात 2020 चुनाव में Nitish Kumar ने चुनाव प्रचार के दौरान कहा था। अब 9 अगस्त 2022 को मेरे उप मुख्यमंत्री बनते, सीएम नहीं, 15 अगस्त 2022 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर patna के गांधी मैदान में इन्हीं सीएम से 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार की घोषणा करवाई। वहां इन्होंने कहा कि नई पीढ़ी के लोगों के साथ आए हैं तो ये आपको नौकरी देंगे। महीनों में डिप्टी सीएम तौर पर ही सही, लेकिन हमने 4 लाख से अधिक नौकरियां दी और 3 लाख नौकरियां अंतिम चरण तक प्रतिक्रियाधीन करवा दी है, जो इस वर्ष युवाओं को अवश्य ही मिल जाएगा। Tejashwi Yadav ने कहा है कि 4 लाख जो है हमने नौकरी दी है और 3 लाख जो है हमने प्रक्रियाधीन करवा दिया है, यानी कि टोटल 7 लाख नौकरी की जो बात है Tejashwi Yadav करते हुए नजर आ रहे हैं। और मुख्यमंत्री Nitish Kumar दो, 2020 bihar विधानसभा के चुनाव में जो उन्होंने बातें कही थी, उस बातों को लेकर उन्होंने दोहराया है कि 2020 चुनाव में 10 लाख सरकारी नौकरी देने के मेरे संकल्प पर आदरणीय मुख्यमंत्री कहते थे कि 10 लाख नौकरी देना एकदम असंभव है, यह गुमराह करने वाली बात है। कहां से देगा, कुछ पता है? क्या पैसा आसमान से आएगा? पैसा क्या जेल से आएगा? इससे कुछ सेंस है? पैसा क्या ऊपर से आएगा? राज्य में तो पैसा नहीं है। ये Nitish Kumar की लाइनें हैं जो कि Tejashwi Yadav ने अपने ट्वीट में लिखा है और उन्होंने कहा है कि चार लाख नौकरी हमने दिया है और तीन लाख नौकरी जो है प्रक्रियाधीन किया है और इस वर्ष युवाओं को वो मिल जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Nitish Kumar Tejashwi Yadav के ऊपर भी लगातार हमला करते रहे हैं। साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि हमने नौकरी दिया है, हम मुख्यमंत्री थे। ये बात Nitish Kumar ने कही। उनके मंत्री जो जेडीयू कोटे से हैं वही लगातार कहते आ रहे हैं कि हमारे नेता ने नौकरी दी है, तो आखिर नौकरी किसने दिया है, ये फैसला जनता को करना है, क्योंकि जनता ही इस सब चीजों में मालिक होती है और ये बात तमाम नेता भी कहते हैं। लिहाजा किसने नौकरी दिया है ये तय जनता को करना है। लेकिन फिलहाल जो अपडेट है वो पहुंचा रहे थे हम आपको। Tejashwi Yadav ने Nitish Kumar के ऊपर जोरदार हमला किया है। अपने यात्रा से पहले बीस फरवरी से वो यात्रा पर निकल रहे हैं और इस यात्रा का नाम जन विश्वास यात्रा है और उससे पहले Nitish Kumar के ऊपर यह बड़ा हमला Tejashwi Yadav का। News4Nation के साथ नमस्कार।